Hello Civil Engineers, Welcome to Engineer Center जैसा कि इसके पहले वाले वीडियों मैंने आपको समझाया था, बताया था कि हमारा जो Online Test Series है जो Upcoming Exam State Engineering Services 2021 के लिए 25 जुलाई से स्कार्ट हो रहा है आज उसके बारे में विस्ति चर्चा करेंगे किस टेस्ट में आपको क्या-क्या मिलने वाला है जी हाँ, यह हमारा जो Test Series है को 25 जुलाई से हमारे Application Engineer Junction में आप सभी को सो होगा यह आप कहां से Purchase कर सकते हैं तो आप हमारे Application Engineer Junction से स्कोर्स को Purchase कर सकते हैं और साथ ही जो Description में Number दे रखा है, Contact Number दे रखा है उनसे भी आप बात करके आप इस Test Series को Purchase कर सकते हैं इस Test Series में क्या-क्या मिलने वाला है इस पर तुछा चर्चा करते हैं यह हमारा Test Series है इसमें लगभग-लगभग 14 Test Include है इस Test के बारे में बात करते हैं कि कैसे-कैसे Test हम लोगों ने दे रखा है आप सभी के लिए तो इस पर Combo Test हम लोगों ने दे रखा है subject-wise मतब Combo Technical भी दे रखा है और Non-Technical भी दे रखा है तीन सब्जेट का Combo दे रखा है मतलब आपका तीन सब्जेट देसर में आपको बता दो हमारा टेस्ट 25 जुलाई से स्टार्ट होने वाला है तो इस 25 जुलाई में आपको पहला जो टेस्ट देखने को मिलेगा वो है Building Material, Strength of Material और Structure यह तीन सब्जेट का Combo Test आपको दिखाई देगा और इसकी जो टाइमिंग है वो मौनिंग 10 एम से आपको दिखाई देगा हमारे एप्लिकेशन में 25 जुलाई को सुबे 10 बजे से यह टेस्ट जो है आपको सो होगा और ऐसा नहीं है कि यह टेस्ट क्रिप आप 25 जुलाई को सो होगा इसमें जो BN, Swarm और स्कचर में अगर मैं बात करूं तो इसके हम लोगों ने 30 कोशन आपको दिए हुए है 30 कोशन में यह 3 सब्जेक्ट का हम लोगों ने कोशन आपको दे रखा है जो आपको एप्लिकेशन में ही सो होगा जैसी आप अपना टेस्ट कम्प्रीट करनेंगे उसके बाद पहले कोशन में जब आप वीडियो सॉलुशन में जाएंगे तो वहाँ पर आपको पूरे 30 कोशन का वीडियो सॉलुशन देखने को मिलेगा और अगर हम बात करें कि यह कॉंबो टेस्ट और क्या हो खितने सारे हैं तो ऐसी पांच कॉंबो टेस्ट जो है वो टेक्निकल सब्जेट्स के हैं जैसे कि दूसरा हमारा जो टेस्ट है वो मौनिंग 10 एम 26 जुलाई को सो होगा जिसमें आपको RCC, स्टील और POD और CPM के कॉश्टन देखने को मिलेगी इसकी भी संक्या, इसकी भी number of questions 30 questions होगे इसका भी आपको वीडियो सॉलुशन मिलेगा जो question number 1 जैसे आप 26 जुलाई को टेस्ट देगे उसके question number 1 में जो video solution वाले section विदा हिए, उसमें आपको ये जो 26 जुलाई का टेस्ट है जो RCC, स्टील और POD CPM है, उसके 300 question के solution आपको देखने को मिलेगा वैसी आप 27 जुलाई को भी हमारा test आने वाला है, combo technical test 28 जुलाई को भी आने वाला है, और 29 जुलाई को भी आने वाला है पांच लगातार combo test आनोगे technical के दे रखे है, 30-30 questions के उसके बाद जो हमारा, अगला जो हमारा combo test है, वो non-technical के है इसमें भी आपको 30 question देखने को मिलेगा, aptitude, reasoning, india gk और 36 gk के questions आपको देखने को मिलेगे तो यह होगा एक combo test, जिसमें technical के combo test भी है और non-technical के combo test है, इसके बाद आपको देने वाले है mini mock test, यह mini mock test में आपको क्या मिलेगा, यह technical के लिए भी है और non-technical के लिए भी है, इसमें कितने question होंगे तो इसमें 50 question होंगे, तो technical के हम दो mini mock आपको provide करने है, 50-50 questions के, इसमें हम लोगोंने answer भी दे रखा है, इसका जैसे कि आपको answer की के साथ साथ, इसका answer solution भी दे रखा है, और इसका video solution भी हम आपको provide करेंगे इसके बाद आपको दो mini mock जो 50-50 technical का मिलने के बाद, जो हम लोगोंने कोसिज किया है कि यह जो 50-50 question है, पूरा आपका जो civil engineering का जो slabers है, उसको हम लोगोंने दो 50-50 question में divide कर रखा है, कहने का मतलब यह है कि एक 50 question में आपको आधे slabers देखने को मिलेगा और दूसरे 50 question में लगबर कब आधे slabers देखने को कि जैसे आपका paper आपके state engineering services में आता है, उसमें कुछ science के question होगे, चर्टीजगट जीके होगा, कुछ उसमें current affairs होगा, और aptitude reasoning, यह जो सब्सक्राइब नहीं है, तो हम लोगों ने भी निगेटिव मार्किंग नहीं दे रखा है और ना ही आपको वहाँ पर calculate allow नहीं रहता है, तो हम लोगों ने भी यहाँ पर calculate allow नहीं किया है, और हर एक question जो है, वो 2 marks करता है तो यहाँ पर भी हम लोगों ने उसी pattern को follow किया है तो आपके state engineering services का है तो ये हो गए combo technical, combo non-technical, mini mock technical और mini mock non-technical इसके बाद हम आपको provide करने जा रहे हैं तीन mock test जैसे कि आपके state engineering services का exam होता है देड़ सो question technical और देड़ सो question non-technical देड़ सो question technical और non-technical ये आपका जितना समय उसमें allowed रहता है उत्ते ही समय आपको allowed किया जाएगा तो आपको ये जो टीन जो test है वो कब-कब सो होगा application मैं आपको बता रहता हूँ अभी तक जितने ही मैंने test बता है वो 25 जुलाई से लगाकार एक के बाद एक के बाद आपको morning में 10 a.m. को सो होने लगेंगे आपके application में उसके बाद जो mock test की जो मैं बात कर रहा हूँ जिसमें टेक्निकल 150 को सो जैसा आपका paper होता है तो ये कब सो होगा आपको application में ये पहला जो mock test हो आपको सो होगा 10 अगस्त जी हाँ 10 अगस्त को आप दे पाएंगे कुछ minutes का break देंगे उसके और फिर non technical का आपको सो होने लगेगा question mock test का पहला mock test 10 अगस्त मैं ने बताया है उसके बाद जो दूसरा mock test का को हम लोग आपको दे रहे है 15 अगस्त को इसमें भी पहले आपका जैसे आपका exam होता है similar उसी तरीके से पहला आपका non technical का देट सो question होगा उसके बाद पूस देंगा break होगा उसके बाद पिर आपको टेक्निकल के question सो होगे और फिर से मैं आपको बता देता हूँ कि यह आप multiple times दे सकते हैं ऐसा नहीं है कि आपको 10 तारीक को ही देना है आप तब भी और भी दे सकते हैं लेकिन यह आपको 10 तारीक को ही सो होगा उसके बाद तीसरा अगर मॉक्टेस अगर हम बात करें तो यह आपको 20 अगस्त को सो होने वाला है 20 अगस्त को सिमिलर उसी पैटन पे रहेगा पहले आपको देट सो कोश्चन 10 बजे मॉर्णिंग में सो ह होने लगेगा उसके बाद कुछ मिनट का ब्रेक रहेगा दैन आपको टेक्निकल कोश्चन सो होंगे आपके अप्लिकेशन में तो बिल्कुल आप घर बैठे फील ले सकते हैं हमारे मॉक टेस्स से की आप एक्जाम वाला फील जो है वो आप दे सकते हैं और आपने प्रपरे वीडियो सॉलुशन दे रहें कि नहीं दे रहें और यह कब सो होगा तो फिर से क्लियर कर देता हूं 25 जुलाई से आपको टेस्स होने वाला है 25 के बाद लगातार लगातार आपको टेस्स होने लगेगा मॉक टेस्स का मैंने डेट आपको बता दिया 10 15 और 20 जुलाई तो अभी 36 सर्कार में जॉब कर रहे हैं इनोंने सेलेक्ट किया हुआ है तो कहीं न कहीं आपको बहुत बेनेफिट करेगा आपके एक्जाम में इसके फीस के अगर हम बात करें आप सोचला है अभी तक इसके फीस क्या होगी तो जो यह हमारे टेस्स हैं वह हमारे एप्लिकेशन से आप पर्चेस करेंगे वहीं पर रेजर पे करेंगे इसका हम लोगों फीस रखा है 499 रुपेस की फीस है जो ऑनलाइन टेस्स हमारा जोईन करना चाहता है और इसमें हम वीडियो सोलुशन दे रहे हैं और लगबग 1300 प्लस कोशन हम आपको प्रवाइड कर रहे हैं तो कई सालों में आये हुए हैं जिनका वेटेज अच्छा है तो आप हमारा टेस्स बिल्कुल पर्चेस कर सकते हैं 499 इसकी फीस है तो यह तो पूरी चर्चा हो गई कि online test series अगर कोई पर देना चाहता है तो कैसे पर्चेस करें उसको क्या क्या test series मिलने वाला है कितने questions मिलने वाले हैं video solution मिलने वाला है यह नहीं मिलने वाला है तो जैसे कि पिछली जो हमारा exam हुआ था बैपम जही का हम लोगों ने offline test series भी हमारे institute इसमिती नगर में conduct किया था तो इस बार भी हम हमारा offline test series conduct कर रहे हैं हमारे engineer junction institute जो की live इसमिती नगर में है तो इसमें हम आपको कौन सा test देंग इसमें चर्चा करते हैं तो offline test series में हम आपको 3 mock test provide कर रहे हैं जो mock test online students के लिए होगा सेम mock test ही हम offline students को देंगे तो online test series पर्चेस करेगा जैसे उनको 10, 15 और 20 अगस को वो सो होगा सेव उसी time पे हमारे institute पे भी same paper 10, 15 और 20 अगस को हमारे institute में offline conduct किया जाएगा और अधिक जारकारी अगर आप चाहते हैं तो नीचे description में number दे रखा है आप हमारे team से contact करके ये offline test series पर्चेस कर सकते हैं और जितने भी students इस video को देख रहे हैं और अगर आप हमारा online test series या फिर offline test series पर्चेस करना चाहते हैं तो नीचे description में telegram link दे रखा है आप उस telegram link में जरूर add हो जाएगे because आपको अगर कोई भी पर्चानी अगर आएगी अगर आपके questions में कोई doubt होगा वैसे हम लोग इस बार आपको video solution दे रहे हैं तो कोई doubt नहीं आना चाहिए फिर भी अबर आपको हमारे test series के अलावा भी अगर को doubt आता है तो नीचे description में telegram link दे रखा है आप वहाँ join कर सकते हैं और एक google form का link दे रखा है जितने भी offline हमारे test series को join करना चाहते है mock test को वो ये नीचे जो गूगल form का link दे रखा है उसमें आप भी जो offline आना चाहते हैं वो भी telegram link जोईन हो जाई ही न telegram link से और साथी साथ ये google form भी feel कर लीजेगा और इसकी क्या fees होगी ये भी मैं आपको दा रहता हूं कि जो offline mock test होगा उसकी क्या fees होगी तो इसका fees हम लोगों हम लोगों ने रखा है 349 जी 349 के offline test release के रखा है इसमें आपको 1500 गोर्शन का एक technical और 1500 गोर्शन का एक non-technical तो एक test में आपको 300 कोर्शन तो 900 कोर्शन हम आपको प्रवाइड कर रहे हैं offline भी तो आप हमारा test release offline भी join कर सकते हैं तो फिर से मैं आपको clear करेता हूं 25 जुलाई से हमारा test release आ रहा है और आज हमारा है 22 जुलाई तो कल से आप उसमें registration करना start हो जाएगा कल से आप हमारे application में जाके इसको आप purchase कर सकते हैं कल से आपको test हो नहीं होगा 25 जुलाई से test हो होगा और आप हमारा जो offline test series है वो भी purchase कर सकते हैं तो नीचे description में number दे रखा है आपको और कोई doubt होगा तो आप उसकी contact कर लीजेगा और telegram लिंक और google form लिंक आप इसको google form लिंक से आप google form बिल्कुल free कर भीजेगा जो offline आना चाहते हैं और जो online आना चाहते हैं और telegram लिंक जरू जोइन कर लीजेगा तो ऐसी आपनी तयारी जारी रखे मिलते हैं next video में नई update के साथ धन्यवाद